अब तक हम अलग अलग सीटों पर बात कर रहे हैं क्योंकि 11 तारीख को आठ लोकसभा सीटें उत्तर प्रदेश की हैं जिन पर वोटिंग होनी है। हमने बात की तमाम और सीटों की। अब हम बात करने जा रहे हैं बागपत लोकसभा सीट की। हाई प्रोफ़ाइल सीट है, वीवीआईपी सीट है। अजीत सिंह छह बार यहाँ से सांसद रहे हैं, चौधरी चरण सिंह यहाँ से तीन बार सांसद चुने गए हैं। जाटलैंड का इलाका है बागपत, पूरी तरह से तेरह उम्मीदवार इस बार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। अजीत सिंह ने इस बार बागपत को छोड़ दिया है। अजीत सिंह बागपत को छोड़ करके इस बार मुजफ्फरनगर से चुनाव लड़ रहे हैं और ये भी एक सबसे बड़ी बात है कि अजीत सिंह ने बागपत को क्यों छोड़ दिया। जिस जगह से आप छह बार लगातार थोड़े थोड़े अंतराल के बाद जब आप जीत हासिल करते रहे छह बार वहाँ पर, उसके बाद चौधरी चरण सिंह वहाँ से तीन बार सांसद रहे, तो आखिर क्या मजबूरी रही कि अजीत सिंह ने बागपत को इस बार छोड़ दिया और अजीत सिंह इस बार मुजफ्फरनगर चले गए। जाटलैंड मुजफ्फरनगर भी है, जाटलैंड बागपत भी है, तो अजीत सिंह ने मुजफ्फरनगर क्यों चुना, ये सबसे जहन में एक सवाल है। इस सवाल का जवाब सबसे बड़ा यही है जो मैं आपको दे रहा हूं। Anupam Mishra इस सवाल का जवाब आपको दे रहे हैं। ये बता रहा हूं कि आखिर अजीत सिंह, सबसे बड़ी बात यह है कि संजीव बालियान जिस तरीके से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक जाट नेता के तौर पर उभर रहे हैं, अजीत सिंह को इस बात का खतरा है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय लोकदल का जो गढ़ वाले इलाके हैं, क्योंकि बागपत की बात करें राष्ट्रीय लोकदल का गढ़ रहा है, मुजफ्फरनगर की बात करें या बाकी बेल्ट की बात करें, यहाँ पर अगर संजीव बालियान एक बड़े जाट नेता के तौर पर उभरते हैं तो वो अजीत सिंह और जयंत चौधरी के लिए आने वाले वक्त में किसानों के तौर पर, किसानों के मुद्दों को उठाने के तौर पर एक बड़ा खतरा हो सकता है। ऐसे में अजीत सिंह कोई भी नुकसान इसको लेकर के नहीं तोल सकते थे। दूसरी महत्वपूर्ण बात जो है कि अजीत सिंह ये चाहते हैं कि जो अपनी राजनीतिक विरासत है, जो भी जितनी आ, सारी स्थानीय उन्होंने जो जाटों के लिए जो भी अपना फील्ड वर्क किया है, जो भी अपनी अभी तक की पूंजी है, जो भी सारी चीजें हैं, उनको कहीं ना कहीं वो जयंत चौधरी को उसको आगे संभालने के लिए देना चाहते हैं। ये भी एक कारण है कि बागपत की जो उनकी जमीन थी उसको उन्होंने जयंत चौधरी के लिए फेस किया, क्योंकि जयंत पिछली बार मथुरा से चुनाव हार गए थे, हेमा मालिनी ने उनको चुनाव हराया था। तो ऐसे में बागपत का जो समीकरण है वो काफी बदला हुआ है। सतपाल सिंह इस बार चुनावी दंगल में है और जयंत चौधरी से उनका मुकाबला है, नेट टू नेट वाली फाइट है। सतपाल सिंह मुंबई में पुलिस कमिश्नर रहे हैं, केंद्र सरकार में मंत्री भी रहे हैं और ऐसे में पिछली बार उनको बयालीस दशमलव एक पांच फीसद वोट मिले थे, जबकि अजीत सिंह को उन्नीस दशमलव नौ फीसद वोट मिले थे। और जिस तरीके से हालात हैं, इस बार बागपत का मुकाबला काफी कांटे का होने जा रहा है, क्योंकि सतपाल सिंह ने पिछली बार दो लाख से ज्यादा वोटों से जीत हासिल की थी। अब ऐसे में इस बार का मुकाबला किस तरीके का होता है और क्या जयंत चौधरी और सतपाल सिंह के बीच जो मुकाबला है इसमें कौन किसको मात देता है, क्योंकि चौधराहट की जंग बागपत में छिड़ी हुई है। अगर ये बात कही जाए तो बिल्कुल गलत नहीं है, क्योंकि उन्नीस सौ सड़सठ में आपको बता दें कि बागपत की लोकसभा की जो सीट है वो अस्तित्व में आई थी। उन्नीस सौ सत्तानवे में बागपत जिला बना, पहले ये मेरठ की एक तहसील हुआ करता था। यहां पर भी सबसे बड़ी बात यह है कि मुस्लिम और जाट के समीकरण इस तरीके से हावी हैं कि वो कुछ भी कर सकते हैं।
खरबूजा जिस तरीके से अपना धीरे धीरे रंग बदलता है, ऐसे में सियासत के भी रंग यहाँ पर बदले हुए नजर आते हैं। गुड़ की मिठास भी यहाँ पर है, तो गुड़ की मिठास किसको मीठा करेगी और किसका मुंह खट्टा करेगी, ये तो सबसे बड़ी बात है। लेकिन गन्ना और तमाम मुद्दे इस बार चुनाव में पूरी तरह से हावी हैं। हरियाणा की सीमा से ये सटा हुआ है। आ, क्या जयंत चौधरी, क्योंकि पिछली बार यहां से अजीत सिंह हारे थे, तो पिता की हार का क्या बदला लेंगे? किसानों का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा है, जो मिलों पर आठ सौ छिहत्तर करोड़ से ज्यादा का बकाया है, ये भी अपने आप में एक बड़ा मुद्दा इस बार देखने को मिल रहा है। ऐसे में इन तमाम मसलों पर पांच विधानसभाएं हैं इस लोकसभा सीट में, जिनमें चार पे बीजेपी का कब्जा है, एक पर रालोद का कब्जा है। सबसे बड़ी बात यह हाईवे और खेती, उद्योग धंधे, ये सारे मसले इस बार चुनाव में हावी रहने वाले हैं। गन्नों के खेत से ही यहाँ पर सियासत तय होती है, गन्नों के खेत से ही यहाँ पर मुद्दे तय होते हैं और गन्ने के खेत से ही यहाँ पर सांसद तय होते हैं। किसानों की समस्याएं, उनकी समस्याएं, गन्ना भुगतान, सहारनपुर का हाईवे, शिक्षा, बेरोजगारी, ये तमाम मसले ऐसे हैं जो इस बार चुनावी चौसर पर इर्द गिर्द घूमते हुए नजर आते हैं। हुक्का पंचायतों में हार जीत का फैसला लेने के लिए बागपत काफी मशहूर है और बागपत का सियासी गणित ये बताता है कि इस बार बागपत का मुकाबला इतना आसान नहीं होने वाला है। 16 लाख वोटर हैं, रालोद का एक गढ़ है, जाट लैंड है और इन सब में इस बार जो मुकाबला है काफी कांटे का है। तेरह उम्मीदवार वैसे किस्मत आजमा रहे हैं इस बार के सियासी दंगल में, लेकिन फाइनल मुकाबला जो है वो सतबीर सिंह, जो कि मुंबई पुलिस कमिश्नर है, और साथ ही साथ जयंत चौधरी के बीच में है, क्योंकि ये मुकाबला इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि अजीत सिंह ने इस बार अपने पुत्र को बागपत की सीट से सियासी दंगल में उतारा है। अब ऐसे में देखना यह होगा कि राष्ट्रीय लोकदल का ये गढ़, जो कि पिछली बार अजीत सिंह के हाथ से निकल गया था, क्या जयंत पिता की हार का बदला ले पाएंगे और क्या रालोद के इस गढ़ को अजीत सिंह के लड़के, अजीत सिंह के पुत्र जयंत चौधरी बचा पाएंगे, देखना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेरे साथ जुड़ने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए। ये हमने बागपत की तस्वीर आपके सामने रखी और लोकसभा सीटों की तस्वीर भी आपके सामने रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए।